देखिए हमारे 49 लोगों की लिस्ट जारी हुई है जिसमें 62% से जादा लोग SC, ST, OBC और Minority Community के हैं एक बात किसी के उपर कोई अपराधिक छवी का नहीं है दूसरी बात तीसरी बात अवरेज 80% से नीचे लोग 58 साल से कम उमर के हैं और लगबग लगबग साउथ की लिस्ट जारी हुई है, 36 गड़के उसमें लोग जारी हुए है आदरणी भूपेश बगेल जी भी है, उसमें राहूल गांधी साब भी है, उसमें शशी स्थरूर साब भी है, केशी विणो गुपाल साब भी है तो ये लिस्ट हमारी 49 की 49 जीतने वालों की लिस्ट है अब भारती जनता पार्टी क्या कहती है, क्या नहीं कहती है, भारती जनता पार्टी का विजन है लेकिन हमारा विजन देश को बेरोजगारी से मुक्त कराना, रोजगार परक विकास देना, महंगाई से मुक्त कराना विदेश नीती को बहतरीन बनाना, ताकि हम लोगों के समकक्ष जैसे हम पहले खड़े होते थे, वैसे खड़े हो ये इस लिस्ट का मूल उद्देश इस तरीके का है, बाकी भारती जनता पार्टी राजनेतिक बात जो कर रही है, विश्यांतर जो कर रही है, वो उनको मुबार्ट देखिए अमेठी से हमारा रिष्टा आत्मिक है, अमेठी हमारा घर है, कोई हमको हमारे घर से न तोड सकता है, न फोड सकता है, न छीन सकता है, एक बार चुनाओ जीत लेने से, अमेठी किसी और की नहीं हो जाती, इस बार याद रखे भारती जनता पार्टी जमानत जब्त करके भीजेंगे, अमित मालविया हूं, स्मृती इरानी हूं, इनकी सब की थितरही जो है, व और चेंद्री मंसेर अनुराग ठाकुर ने काहा, जितना बीजेपी की सरकार ने किसानों की किया, उतना पूज में किसी भी सरकार ने नहीं किया, कौन्गरिस ने सिर्फ साड़े पांच लाग करोर दुपय दस साल में खरच किये थे किसानों के उपर, और हमने 18.40 लाग करो में हुई किसी शाषनकाल में नहीं किसाने को उपर जितना कर्ज भारती जनता पार्टी के शाषनकाल में लदा है उतना कर्ज किसी शाषनकाल में नहीं लदा किस बिल्कुल अनुराग ठाकूर ने ठीक कहा कि किसानों का खर्च चार गुना हो गया वो किसी शाषनकाल में आज तक नहीं हुआ क्योंकि बाकी सब लोग डीजल पे पेस्टिसाइड्स पे खाद पे सबसीडी दिया करते थे तो जितनी महगाई किसानों को जहिलनी पड़ रही है और जितना कम MSP का दाम भारती जनता पार्टी के समय में कम बढ़ा है उतना किसी के समय में नहीं बढ़ा को वोट की चोट देगा और आपको आपकी हैसियत दिखा देगा एक प्रोग्राम में सीम योगी अधितनाथ ने कहा कि उत्तर प्रदेश महिलाओं के लिए एक सेफ और प्रसिपाई प्लेस है यहां पे महिला सशक्तिकरण की बात होती है और वो हम लोगों ने धरातल पे उ हिलाओं को टार्गेट किया जा रहा है उत्तर प्रदेश में NCRB के आकड़े कह रहे हैं योगी आधित नाथी जी आप क्या NCRB के आकड़े नहीं पड़ते हैं क्या आपको किसी किसम का जhूट बोलने में या आपके अधिकारी आपको जानकारी नहीं देते हैं आग खोल प्रतारित करना चाहिए कि उन्स आप से कम से कम जूट तो ना बोले हो कि दो बारा करना चाहिए वाले जीम योगी ने कल अपने बयान में कहा कि उत्तर प्रदेश में महिलाओं कि यहां यहां पर आदितिनाजी महिलाएं कानपुर जैसी सुरक्षित है जहां पर उनके साथ दुराचार होता है उनकी वीडियो बनाई जाती है बलातकार होता है उसके बाद दोनों महिलाएं आत्महत्या कर लेती दोनों बच्चिया तंगी हुई मिलती है उसके बाद उसके पिता को मुकदमे की धमकी देते है और उसका पिता भी आत्महत्या कर लेता है ऐसा जो राज है वो और दुनिया में कहीं नहीं है कि जहाँ पर लड़कियां भी मारी जाए उसके पिता भी मारे जाए सब लोग आत्भत्या करने को मजबूर हो और आपकी भरस्ट शासन विवस्था उस पर ताली बजा रही हो और आपको ये बता रही हो कि उत्तरपदेश महिलाओं के लिए सुरक्षित है जागिए और अपने अधिकारियों को भी जगाईए और कहिए उनसे वो जूट बोलना बंद करें या तो द्रस्टी खराब है या द्रस्टी दोश हो गया है दोनों का इलाज कराई या दरने हो गया ते दाकर आदेते नाजी